एक ऐसी फिल्म जिसने लव जिहाद वालों का कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया। यूट्यूब में स्क्रॉल करते हुए मुझे एक ट्रेलर दिखी, The kerala story. एक नॉर्मल सी movie सोचकर मैंने उस ट्रेलर पर क्लिक किया, पर दो मिनट चालीस सेकंड का ये ट्रेलर मेरा होश उड़ा कर रख दिया। इस ट्रेलर के बारे में पूरी बात करेंगे, वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें। The Kashmir file movie तो आपको याद ही होगी, उसे कोई झूठा या कड़वा सच जो मर्जी बोल सकता है, लेकिन एक ऐसी बात जिसे कोई इनकार नहीं कर सकता। बिना कोई एडवर्टाइजिंग के movie सुपरहिट रही और आईएमडीबी पे उसे ten out of ten star दिया गया। बाद में दल्लों ने उसे कम करवा दिया। वो हिट इसलिए था क्योंकि वो सच था और सच को कोई दबा नहीं सकता। वैसे ही एक और movie के ट्रेलर मैंने आज देखी, The Kerala Story movie के ट्रेलर देखने के बाद मुझे द कश्मीर फाइल की याद आ गई। इस movie को देखने के बाद आपकी नींद उड़ जाने वाली है। The, the Kerala story ये फिल्म बहुत सारा सवाल और बवाल करवाने वाली है क्योंकि ये एक सच्ची कहानी है। सबसे पहले सलाम है इस फिल्म के डायरेक्टर सुदीप सेन सर का। इस तरह की फिल्म को लाने में बहुत सारी हिम्मत और कॉन्फिडेंस चाहिए। इस तरह के सेंसिटिव और असली स्टोरी को पब्लिक के बीच लाना और वो भी बड़े पर्दे पर। आईएसआई अपने इंडिया में रह रहे हिजड़ों को ट्रेनिंग देती है और गरीब और मिडिल क्लास हिंदू लड़कियों को टारगेट करती है। फिर उन्हें परेशान किया जाता है, बाद में उन्हें विश्वास दिलाया जाता है कि अल्लाह ही सब कुछ है और जो भी अपना रिलीजन चेंज करके इस्लाम में जाएगा उसे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और जब एक बार हिंदू लड़कियां ट्रैप्ड हो जाती हैं तो फिर वो उनसे धर्म परिवर्तन करवा के उनसे शादी कर लेते हैं और फिर वो उन्हें उनकी फैमिली से दूर करके उन्हें पाकिस्तान ले जाते हैं और उनके साथ उल्टी सीधी हरकतें करते हैं, जिन जिसके बाद उनके सर पे आईएसआई का एक ठप्पा लग जाता है, जिसके जिसके वजह से वो ना तो फिर वापस इंडिया आ सकती है और ना कुछ और कर सकती है। बहुत ऐसे लोग होंगे जो इस फिल्म को झूठा या मनगढ़ंत स्टोरी बोलकर इसे नीचा दिखाने की नाकाम कोशिश करेंगे, पर इस movie की स्टोरी बोलेगी क्योंकि सच छुपाया नहीं जा सकता है। इंडियन सिनेमा वालों को शर्म करनी चाहिए। चुटकियों जैसी न्यूडिटी से भरी movie को बनाने में 500 करोड़ तक वेस्ट कर देते हैं, पर रियल स्टोरी के नाम पर उस उनकी डर से हवा निकल जाती है। पर कश्मीर फाइल के बाद बदलाव आ रहा है और ये movie उसका बेस्ट एग्जाम्पल है। अदा शर्मा की एक्टिंग स्किल तो कितनों की कैरियर खा जाने वाली है। सिर्फ दो मिनट चालीस सेकंड की ट्रेलर आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि अगर ये आपके साथ या आपके फैमिली में किसी के साथ होता तो आप क्या करते। ये एक छोटे बजट की movie है, इसने अपने कंटेंट के दम पर अपना प्रमोशन खुद कर लिया है। इसे बॉलीवुड वालों की तरह टट्टी बेचने के लिए प्रमोशन में सौ करोड़ फूकने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग ये बोल सकते हैं कि ये एक झूठा फिल्म है, झूठ बोलना और बेचना आसान होता है। झूठा है तो आपको प्रॉब्लम क्यों हो रही है? ट्रेलर में जो दिखाया जा रहा है वो आपके हिसाब से सच नहीं है, तो इतना परेशान क्यों हो रहे हैं और गुस्सा क्यों दिखा रहे हैं? बाकी की झूठी फिल्मों की तरह इसे भी देख लो, सच है इसलिए पागल हुए जा रहे हो। तुम्हारी इज्जत भरी इज्जत जो उतर गई लोगों के सामने।
सच जो दिखा दिया इस movie ने। movie की स्टोरी ये है कि लव जिहाद की असली स्टोरी को फुल प्रोसेस के साथ लोगों के सामने रख दिया है फिल्म ने। ये फिल्म की कहानी केरला की है, पर आज के टाइम में लव जिहाद सिर्फ केरला नहीं बल्कि पूरे देश में एक जख्म की तरह फैल चुका है। लोग तो कुछ भी बोलेंगे, उनका काम है बोलना, पर इस movie को ट्रेलर की तरह सॉलिड होनी हो पड़ेगी, वरना मजाक बनने की बहुत चांस है। आपको क्या लगता है, इस तरह की सीरियस पर रियल स्टोरी पर movie बननी चाहिए? अपनी राय कमेंट में बताएं। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।